हेलो इंजीनियर सुवन सगेन वेलकम बैग तुमा यूटूब चैनल एजी सिविल विज सलमान दोस्तो इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं हमारी ओवर हेड वाटर टैंक की जो ब्रेसेज होती हैं टाई बीम्स होती हैं उनका हम लोग वीबियस कैसे निकालते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग वीडियो ही सुरू करते हैं ठीक हैं तो सबसे पहले हम लोग आ गए हैं ड्राइंग पर ड्राइंग में हम लोग देखेंगे कि हमारी जो कॉलम से कॉलम सेंटर तो सेंटर डिस्टेंस दी गई है उसको हम लोग फाइंड आउट करेंगे उसके बाद हम लोग उसका सेक्षन देखेंगे, कितने टाइप्स की बार दी गई है, कितने की एक्ष्टा, कितने की मेन बार है न, यह चीज़ डिटेलिंग कर लेंगे, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, कॉलम के सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस यहां पर दी गई है, तीन हजार एक्षेट में, ठीक है, तो हमारी यह डिस्टेंस तीन हजार एक्षेट है, तो हमारी ब्रेसे कितनी है, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, आठ, आठ ब्रेसे हमारी है, तो 8 से हम लोग इसको multiply कर देंगे तो हमारी एक जो हमारी एक सरी आ होगी उसकी length आ जाएगी तो अभी हम लोग देखते हैं यहाँ पे यह हमारी हमने 30. 3.061 को multiply किया 8 से तो हमारा 24.488 मीटर आया है ना प्लस 4 मीटर यह हमारा लैप हमने लिया है यह देखिए 2 मीटर एक लैप suppose that आपका यह यहाँ से यह आपके column है ठीक हैं यहाँ यहाँ पे 6 column बने हैं यह आपके 8 column की टंग है तो 8 column होंगे suppose that आप यहाँ से यहाँ तक आपकी एक cutting length आई यह यह यहाँ तक आपकी 12 मीटर क्योंकि 12 मीटर की हमारी standard length आती है ठीक अब उसके बाद 12 मीटर की यहाँ से आएगी तो 24 मीटर हो गया मतलब 2 length इसमें पूरी full लगेंगी अब यह आके कुछ ऐसे जुड़ेंगी यहाँ पे हैं न overlap नहीं करेंगी तो overlap करने के लिए हम लोग 50D का formula लगाते हैं 50D 50D में क्या होता है हमारा 50 इंटू डाया बार डाया हमारा 20 का दिया गया तो 25 पंचे 100 मतलब 1 मीटर इधर और 1 मीटर इधर लैप होना चाहिए ठीक यह 1 मीटर इधर 1 मीटर इधर ऐसे लैप होना चाहिए ठीक तो वही हमने 2 मीटर 1 दो मीटर इस पे लिया और दो मीटर इस पे लिया ठीक तो यह हमारा निकल के आ गया तो 24 मीटर यह और यह 4 मीटर तो हमारा टोटल 28 मीटर निकल के आ गई ठीक 28 मेंटर निकल गया गई हमारी एक सरीया की cutting length अब हमारी इसमें कितना दिया गया है 3 सरीया दी गई है top में ये दीखिए 20 की 3 सरीय टॉब में दी गई है तो हम लोग 20 में टॉब में 3 सरीया यहाँ पर दे दिये हैं 20 कड़ाया है cutting length हमारे 8.25 मीटर हमने निकाला है यूनिट वेट हमारा होता है 2.48 जो हमारी 20 mm का होता है और हमारा टोटल वेट यहां से निकल के आगए 212 kg सेप आपका यही सिंपल रहने वाला है फिर हम लोग टॉप के इस्ट्रा निकालेंगे टॉप के इस्ट्रा हम लोगों को यहां पे दी गई है यह देखिए टॉप और बॉटम दोनों के इस्ट्रा हमें जहां पे दी गई है कॉलम के फेश से साड़े साथ सो इधर और कॉलम के फेश से साथ सो बचेतर मतलब इधर दोनों तरफ है न तो इसको add करेंगे, तो हम लोगों का निकल के आएगा, आपका 2.1, 2.1 meter, ठीक, 2.1 meter आपका, इसकी cutting length निकल के आएगी, जैसे, 775, 775, यह आपका हो गया, जैके 1550, पचास हो जाएगी, प्लेस 500 आपका, हमारा एक कॉलम, 500 का कॉलम भी है, तो कॉलम में भी 500 रहेगी, तो 500 add कर देंगे, तो हमारा 2.1 आ जाएगा है न, फिर उसके बाद हम लोग निकालेंगे, कौन सी, बॉटम बार, बॉटम बार हमारी 3 दी गई है, सेम वही, बॉटम में भी 3, 20 की दी गई है, तो सेम cutting length हो जाएगी, 3 बार 20 की, cutting length है 20.50, unit weight यह, और total weight यह, उसके बाद बॉटम इश्टा, बॉटम इश्टा भी सेम ही रहने वाला, जैसे top पे दिया गया है, वैसे bottom में दिया 24, ठीक, 24 उपर लगेंगी, 24 नीचे लगेंगी, यह आपकी, ठीक, तो यह आपकी हो गई, उसके बाद आप लोग रिंग से आएंगे, रिंग सापका 200 भाई, 450 जो हमारा beam दे गया है, और 200 भाई, 500 का दे गया है, लेकिन 50 mm कवर हो जाएगा, बोट साइट तो 50 mm मैंस करेंग यह हमारा रिंग बनेगा, तो इसकी कटिंग लेंट था जाएगी, 1450 mm, 192 रिंग टोटल लगेंगे, रिंग कैसे लगेंगे यहाँ पे, यहाँ से 700 तक हमारे 95 mm सेंटर टू सेंटर लगेंगे, यह देखिए रिंग 8 रिंग हमारे बीच में आएंगे, यहाँ से यहाँ तक 95 50 mm, यह हम लोग कॉलम से छोड़ के पहला रिंग बनेगे, और यहाँ से हम लोग 8 रिंग हमारे आएंगे यह, और प्लस 8 रिंग हमारे बीच में आएंगे, यहाँ पे 200 mm सेंटर टू सेंटर और फिर 8 रिंग इधर आएंगे, तो मतलब 1 में हमारे 24 रिंग आएंगे, 24 और टोटल वेट हमारा आजाएगा 108 kg, तो इस हिसाब से हमने टोटल एक सरीया एक बीम का निकाल के रखा है, तो यह हमारा 692 kg आ रहा है, यह आपका 6.92, 6.92 कुंटल, है ना, तो यह हमारा एक बीम का है, ऐसे हमारी 4 बीम होगी, तो 4 से हम लोग मल्टिप्लाई कर देंगे, ऐ लैपिंग हमारा जो टॉप का लैपिंग होता है, वो आप बीच में देंगे, बट हमारा बॉटम में लैपिंग हम लोग कभी भी सेंटर के बीच में यहाँ पर लैपिंग नहीं देंगे, वो हमारा इस जोन में ही आएगा, क्योंकि maximum MD moment आपका सेंटर पर आता है, तो नीच हम लोग सेंटर में हम लोग लैपिंग नहीं करते हैं, इतनी चीज़ ध्यान रगना, मिलते हैं लिए वीडियो में तर तक के लिए थैंके, सो मच फोर वाचिंग